Hello my dear friends, आज के वीडियो में मैं आज आपको Power system के important topic power plant engineering के बारे में mcq बताने वाला हूँ। जो यहाँ पे पावर प्लांट्स के mcq है वो डिफरेंट पावर प्लांट जैसे कि थर्मल पावर प्लांट हो, न्यूक्लियर पावर प्लांट हो, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट हो या फिर जियोथर्मल पावर प्लांट हो, उन सभी पावर प्लांट के मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq जो आने वाली कोई भी एग्जाम होगी उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस होगा। जैसे कि GSECL की एग्ज़ाम हो, PGVCL की एग्ज़ाम हो या फिर गेट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी दोस्तों के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंस है। और इसके साथ ही इलेक्ट्रिकल की कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होगी उसके लिए भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंस है। तो चलिए दोस्तों हमारे पहले mcq से हम देखते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट mcq है, Tarapur nuclear power plant has which type of reactor. जो तारापुर में न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो किस टाइप का पावर प्लांट है, जिसमें जो रिएक्टर यूज होता है वो किस टाइप का होता है। तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा वो हमें बी मिलेगा, बॉइलिंग वाटर टाइप का जो पावर प्लांट है वो है। जो तारापुर जो एटॉमिक पावर स्टेशन है जिसे हम न्यूक्लियर पावर प्लांट भी बोलते हैं वो कहाँ पे है, वो महाराष्ट्र में लोकेटेड है। और जो बॉइलिंग वाटर से रिएक्टर को कंप्लेस करती है। और यहाँ पे जो उसकी कैपेसिटी है वो 210 मेगावाट, 210 मेगावाट जितनी कैपेसिटी है। और जो पावर प्लांट है वो 1969 में एस्टेब्लिश हुआ था। और यहाँ पे जो उसके जो pressurise heavy to water reactor है उसकी कैपेसिटी 540 मेगावाट, 540 मेगावाट है। वो 2006 में जो बिल्टअप हुई थी। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें बी मिलेगा, बॉइलिंग वाटर टाइप। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, which of the following rotor is used in thermal power plant TPS. Thermal power plant को टीपीएस भी बोलते हैं। तो उसमें कौन से टाइप का रोटर यूज होता है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें ए मिलेगा, सिलिंड्रिकल रोटर। जो सिलिंड्रिकल रोटर है वो वेरी स्मूथ होता है और जो उसके प्रोजेक्शन होते हैं वो एकदम नियरली होते हैं और जो फील्ड वाइंडिंग को डिस्ट्रीब्यूट भी नहीं करते हैं और उस तरह से पोल को भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते हैं। और जो उसका स्मॉल डायमीटर है, रिजल्टिंग हाई पेरिफेरल स्पीड है, उसके जो एयर गैप होता है वो भी यूनिफॉर्म होता है और जो मैक्सिमम फोर पोल के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पूरा उसका डिस्क्रिप्शन भी दिया है। जो हमारा टीपीएस है थर्मल पावर प्लांट, उसमें सिलिंड्रिकल टाइप का रोटर यूज होता है। उसके बाद जो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, India's largest thermal power station is located at. India का जो सबसे बड़ा थर्मल पावर प्लांट है वो कहाँ पे है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें सी मिलेगा, चंद्रापुर। चंद्रापुर है वो जो हमारा इंडिया का सबसे बड़ा पावर स्टेशन है। और जो इंदिरा गांधी इंडिया के प्राइम मिनिस्टर थे उसने 8 अक्टूबर 1984 में ये ऑफिशियली उसका इनॉग्रेट किया था। और जो उसकी कैपेसिटी है वो 3340 मेगावाट।
3340 मेगावाट जितनी कैपेसिटी है। और जो ये इंडिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट है और उसकी जो अकाउंटेंट कैपेसिटी है वो more than 25 percentage of total Maharashtra की ज़रूरत है उसके हिसाब से है। 25 परसेंटेज पावर है वो महाराष्ट्र में ज़रूर पहुंचाते हैं। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, what is the total install capacity megawatt in West Bengal as published by Ministry of Power in 2011? 2011 में जो वेस्ट बंगाल की power capacity, install power capacity कितनी थी? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें सी मिलेगा, 8113.27 मेगावाट। तो यहाँ पे जो कैपेसिटी है वेस्ट बंगाल की, तो वो जो कैपेसिटी है अप्रोक्सीमेटली 8200 मेगावाट जितनी है। तो यहाँ पे नियर अबाउट हमारा सही आंसर है वो यही रहता है, इसलिए हमारा सही आंसर होगा वो हमें सी मिलेगा। उसके बाद जो क्वेश्चन देखे उससे पहले देखिए यहाँ पे मैंने एक टेबल भी बताया है, तो आप टेबल में देख सकते हैं कि कितनी किसके कितनी कैपेसिटी है। वेस्ट बंगाल है, बिहार है, सब टोटल कितना है, अर्थ रीजन में, ईस्टर्न रीजन में कितना है और टोटल स्टेट सेक्टर कितने हैं, वो सभी इस टेबल में आप रीड कर सकते हैं। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, the net change in internal energy in a steam power plant is, जो नेट चेंज इंटरनल एनर्जी होती है स्टीम पावर प्लांट में वो कितनी होती है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें ए मिलेगा zero. As the steam power plant is based on a cyclic process, a cyclic process has net charge in internal energy is equal to zero. तो इंटरनल एनर्जी है यहाँ पे हमारी जीरो होगी, तो सही आंसर होगा ए। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, तो overall efficiency of power plant is given by, जो ओवरऑल एफिशिएंसी है वो किस तरह से हम फाइंड करते हैं? तो यहाँ पे ओवरऑल एफिशिएंसी फाइंड करने के लिए सही हमारा आंसर है वो हमें बी मिलेगा, 3600 डिवाइडेड बाय NPHR। तो यहाँ पे NPHR क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। जो <clears throat> यहाँ पे ओवरऑल एफिशिएंसी है वो इस इक्वेशन से फाइंड की जाती है और यहाँ पे जो NPHR है उसे हम नेट प्लान हीट रेट बोलते हैं, जो मोस्ट Important पैरामीटर है। जो परफॉर्मेंस पावर प्लांट का जो परफॉर्मेंस होता है उसके लिए मोस्ट Important पैरामीटर है। और यहाँ पे देखिए एपी और एनटीओ भी दिया है, तो एपी का फुल फॉर्म है ऑक्सिलरी पावर और एनटीओ का फुल फॉर्म है नेट टर्बाइन आउटपुट। इसके फुल फॉर्म भी कई बार पूछे जाएंगे, तो ये भी आपको याद रखने होंगे दोस्तों। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, efficiency of a power plant is more in summers और विंटर। देखिए पावर प्लांट की एफिशिएंसी कब बढ़ती है, समर में ज़्यादा होती है या विंटर में? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें डी मिलेगा विंटर, क्योंकि सॉरी हमारा सही आंसर होगा वो हमारा सी होगा समर, क्योंकि समर में है वो एफिशिएंसी ज़्यादा मिलती है।
In summer the heat loss is more so efficiency is less. हमारा सही आंसर ऑलरेडी डी ही होगा। दोस्तों यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा डी, सी नहीं होगा, क्योंकि समर में है क्या होता है, क्योंकि समर में हीट लॉस ज़्यादा होता है इसीलिए एफिशिएंसी कम होती है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें डी मिलेगा, विंटर, क्योंकि विंटर में ही हमारी एफिशिएंसी है वो ज़्यादा होती है, समर में कम होती है। उसके बाद जो क्वेश्चन देखे, in a typical layout of a 215 megawatt reheat power plant the feed in the boiler is at. तो यहाँ पे दोस्तों देखिए कितने डिग्री तक जो बॉयलर है वो हीट होता है। यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें बी मिलेगा, 238 डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ पे जो कैपेसिटी है पावर प्लांट की 215 मेगावाट जितनी रीहीट पावर प्लांट की कैपेसिटी है, तो उसके लिए जो बॉयलर का टेम्परेचर है वो 238 डिग्री सेल्सियस जितना होता है। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, what is the head of water available at turbine inlet in hydro electric power plant called. जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में जो वाटर का इनलेट होता है उसे क्या बोलते हैं, तो उसका सही आंसर है वो हमारा बी मिलेगा, नेट हेड उसे बोला जाता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें बी होगा, net head hydro electric power plant में। उसके बाद जो क्वेश्चन देखे, which of this is not auxiliary equipment in a power plant. यहाँ पे दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, उनमें से पावर प्लांट का ऑक्सिलरी इक्विपमेंट कौन सा नहीं है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें बी मिलेगा, गैल्वेनाइजर, क्योंकि <clears throat> कन्वेयर है, फैन है, क्रशिस है, वो सब हमारे पावर प्लांट के ऑक्सिलरी इक्विपमेंट है, लेकिन गैल्वेनाइजर है वो पावर प्लांट का इक्विपमेंट नहीं है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट पावर प्लांट के mcq बताए हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.